नमस्कार। आइए आज हम जानते हैं व्यक्ति के हाथों पर होने वाले ग्रह पर्वत के विषय में। कौन से ग्रह का स्थान किस जगह पे हाथों में होता है और इसका क्या प्रयोग होता है। सबसे पहले आते हैं, ये होती है तर्जनी उंगली। दाहिने हाथ की पहली उंगली, ये उंगली तर्जनी उंगली कहलाती है। इसका ये वाला भाग गुरु पर्वत का होता है, बृहस्पति गुरु पर्वत। मध्यमा उंगली, ये होती है मध्यमा उंगली, ये इसका ये स्थान शनि पर्वत का होता है, शनि का स्थान होता है। अनामिका, तीसरी उंगली ये जो होती है अनामिका उंगली, इसका ये स्थान सूर्य का होता है, सूर्य पर्वत। उसके बाद ये कनिष्ठिका उंगली होती है। कनिष्ठिका उंगली के नीचे का स्थान बुध पर्वत का होता है।
अंगूठे के नीचे वाला भाग शुक्र पर्वत का माना जाता है। ये स्थान शुक्र पर्वत का होता है। हाथ का ये वाला स्थान चंद्र का होता है। ये चंद्र पर्वत माना जाता है। ये स्थान मंगल का होता है, मंगल पर्वत। ये स्थान भी मंगल का होता है, मंगल पर्वत। इस प्रकार हम देखते हैं कि हाथों में सभी ग्रह का स्थान बटा हुआ है। शुक्र पर्वत, चंद्र पर्वत, गुरु, शनि, सूर्य, बुध अलग अलग स्थानों में बटा हुआ होता है। इन सभी पर्वतों का फल भी अलग अलग होता है। अलग अलग व्यक्ति के हाथों का बनावट अलग होता है। इस पर्वतों में किसी व्यक्ति में ये स्थान धंसा हुआ होता है, किसी में उठा हुआ, किसी में सामान्य, तो उन सबों का फल अलग अलग होता है। इसके विषय में हम विस्तृत चर्चा अगले भाग में करेंगे। धन्यवाद।